हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel exam for you में। दोस्तों, आपने YouTube की बहुत ही शानदार वीडियो पर क्लिक कर दिया है। आपका बिहार पुलिस का जो पेपर था 14 और 21 मार्च में समाप्त हुआ है। दो दिन आपका पेपर कराया गया। 14 और 21 मार्च का जो आपका पेपर हुआ है उसकी कट ऑफ आपकी क्या जाने वाली है, रिजल्ट की डेट आपकी क्या होगी, आपके कितने नंबर आए कि आपका सिलेक्शन हो जाए, फिजिकल के लिए आप रेडी हो जाएं, सभी बातें मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। कैटेगरी वाइज आपके कितने नंबर हो कि आप फिजिकल की तैयारी आज से ही शुरू कर दें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं, तो दोस्तों वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखना। वीडियो अच्छे लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करके जरूर जाना EXAM 4U चैनल को। हंड्रेड परसेंट सटीक जानकारी आपको यहाँ पर मिलेगी। क्या लेटेस्ट अपडेट है सभी बातें मैं आपको वीडियो में बताऊंगा। कमेंट बॉक्स में आप ये जरूर बताएं आपके कितने नंबर आ रहे हैं, आप किस कैटेगरी से और आप किस सिटी क्या है। तो पहले बात कर लेते हैं, आपका पेपर जो है चौदह और इक्कीस मार्च में कराया गया, दो दिन। पहले हम मेल कैंडिडेट की कट ऑफ देख लेते हैं। अगर आप मेल कैंडिडेट है दोस्तों और अगर आप जनरल में हैं और आपके 50 से लेकर 55 नंबर आ रहे हैं तो अपने फिजिकल की तैयारी आप शुरू कर दें। वहीं ओबीसी की बात कर लेते हैं। ओबीसी के लिए 46 से 50 नंबर। अगर आप ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में हैं दोस्तों 45 से लेकर सैंतालीस नंबर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए। बीसी कैटेगरी के लिए 40 से लेकर 42 नंबर। वहीं ईबीसी कैटेगरी के लिए 41 से लेकर 43 नंबर। दोस्तों आप कमेंट बॉक्स में मत बोलना कि इतनी कम कट ऑफ आपकी नहीं जाएगी। इतनी कम कट ऑफ जाने का जो कारण है, जो पेपर का लेवल है बीपीएससी लेवल था। बीपीएससी लेवल में 40-50 नंबर लाना काफ़ी मुश्किल होता है, जिसके कारण आपकी कट ऑफ इतनी जाएगी। पेपर अच्छे खासे थे, कभी आप ये सोचे पेपर आसान थे, पेपर बिल्कुल भी आसान आपका नहीं था, इसी कारण आपकी कट ऑफ जो है इतनी जाएगी। अगर आप दोस्तों एससी कैटेगरी से, एससी कैटेगरी के लिए उनतालीस से लेकर तैंतालीस नंबर, एसटी कैटेगरी के लिए 38 से लेकर 40 नंबर, और अगर आप एक्स सर्विसमैन या फ्रीडम फाइटर हैं तो 35 प्लस अगर आपके नंबर आ रहे हैं तो दोस्तों एक समझ लीजिए आपका फिजिकल में नंबर आने वाला है। फिजिकल की तैयारी आप शुरू कर दें, अपना क्राइटेरिया देख लें, मेजरमेंट देख लें और आज से ही अपना तैयारी शुरू कर दें। वीडियो अच्छी लग रही है तो फटाफट से लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दें। EXAM 4U चैनल को बेल आइकन को ऑन कर लें ताकि आपको यहाँ पर सभी लेटेस्ट अपडेट का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। कमेंट बॉक्स में आप ये जरूर बताएं आपकी कैटेगरी क्या है, आपके कितने नंबर आ रहे हैं और आप किस सिटी से हैं।
अब बात कर लेते हैं फीमेल कैंडिडेट की। अगर आप दोस्तों फीमेल कैंडिडेट है और जनरल में है और 45 से लेकर आपके 48 नंबर आ रहे हैं तो ये समझ लीजिए आपका सिलेक्शन होने वाला है, फिजिकल में आपका नाम आने वाला है। तो फिजिकल की तैयारी आप शुरू करते हैं आज से ही। ओबीसी की बात कर लेते हैं, ओबीसी में 43 से लेकर 45 नंबर। अगर आप ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में हैं तो 40 से लेकर 42 नंबर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए। बीसी कैटेगरी के लिए 38 से लेकर 40 नंबर। अगर आप दोस्तों ईबीसी कैटेगरी में हैं तो 37 से लेकर 39 नंबर। एससी कैटेगरी के लिए 35 से लेकर 37 नंबर। अगर आप एसटी कैटेगरी में 33 से लेकर 35 नंबर। और अगर आप एक्स सर्विसमैन या फ्रीडम फाइटर में हैं दोस्तों 30 प्लस अगर आपके नंबर आ रहे हैं तो ये समझ लीजिए बिहार पुलिस में आपका नंबर आने वाला है। जो आपका पेपर हुआ था 14 मार्च और 21 मार्च, उसमें आपका सिलेक्शन होने वाला है, फिजिकल में आपका नाम आने वाला है। फिजिकल की तैयारी आप अपनी शुरू कर दें आज से ही। कट ऑफ मैंने आपको बता दी। रिजल्ट की डेट आपकी क्या होने वाली है, अब रिजल्ट की बात कर लेते हैं। वीडियो अच्छी लग रही है तो फटाफट से लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दें EXAM 4U चैनल को, बेल आइकन को जरूर ऑन कर लेना ताकि आपको हर एक अपडेट का नोटिफिकेशन सबसे पहले यहाँ पर देखने को मिलेगा। रिजल्ट जो है दोस्तों आपका जून में आएगा, जून के पहले या दूसरे हफ्ते में आपका रिजल्ट आएगा, इससे पहले आपका रिजल्ट नहीं आएगा। कभी आप ये सोचें कि इससे पहले आपका रिजल्ट आएगा, इससे पहले आपका रिजल्ट नहीं आएगा, क्योंकि अगर आपका इससे पहले रिजल्ट आया देन उसके बाद आपका फिजिकल में लेट होगा, जिसके कारण रिजल्ट ही लेट आएगा आपका, देन उसके बाद जल्दी से जल्दी आपका फिजिकल कराया जाएगा। नॉर्मलाइजेशन की बात कर लेते हैं। नॉर्मलाइजेशन दोस्तों आपका चांसेस कम है होने के, अगर हुआ तो 2 से 3 नंबर मिल सकते हैं, इससे ज़्यादा आपको नंबर मिले नहीं मिलेंगे। 99% है ना होने के, नॉर्मलाइजेशन नहीं होने के चांसेस है आपके बिहार पुलिस में। अगर हुआ तो 2 से 3 नंबर मिल सकते हैं मैक्सिमम, इससे ज़्यादा आपको नंबर नहीं मिलेंगे। सभी बातें मैंने आपको बता दी। कमेंट बॉक्स में आप ये ज़रूर बताएं आप किस कैटेगरी से और आपके कितने नंबर आ रहे हैं, ताकि हमें भी पता चल जाए बच्चों के कितना अच्छा आपका पेपर हुआ है, कितने नंबर आपके आ रहे हैं और कितने बच्चों का सिलेक्शन होने वाला है इस बार बिहार पुलिस में। वीडियो अच्छी लगे तो फटाफट से लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दें EXAM 4U चैनल को। अपना प्यार हमारे तक जरूर देकर जाएं दोस्तों, लाइक शेयर और सब्सक्राइब के रूप में वीडियो को फैला दें, शेयर कर दें। हर एक बच्चा अपने 5 से 7 फ्रेंड के पास शेयर जरूर करके जाएँ वीडियो को, ताकि उन्हें भी पता चल जाए कि आपकी कट ऑफ क्या जाने वाले हैं, आपके कितने नंबर आने वाले हैं, कि आपका सिलेक्शन हो जाए। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।